सांप और नेबले में दुस्मनी क्यों होती है चलिए जानते हैं दरासल दोस्तों सांप जमीन के अंदर रहने वाला जीव होता है सांप उन सभी के लिए दुस्मन बन जाता है क्योंकि सांप उनके घरों में गुसकर या तो उनके अंडे खा जाता है या पिर उनके बच्चों को खाजाता है कोई नहीं चाहेगा कि कोई उनके बच्चों को मार कर खा जाए और इसलिए नेबले को डर होता है कि कहीं सांप उनके बच्चों को ना खाजाए इसलिए वे उनसे लड़ता है और सांप के जहर का नेबले पर बहुत असर भी होता है इसलिए इस लड़ाई में नेबला ही जीता है अक्सर नेबला और सांप अपनी अपनी जान बचाने के लिए ही लड़ते हैं तो दोस्तों आप लोगों को फैक्त अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इसी और भी अमेजिंग फैक्त देखने के लिए